नजश्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का TCS 15 साला की यूट्यूब चैनल पे मैं शक्ति अब्रकार पुछा स्वागत करता हूं आपका इस करेंट अफेर्स के सेशन में करेंट देमों के मैं महीने के ही दूसरे वीडियो के बारे में कलम लोगोने महीने का फेला वीडियो पढ़ा था आज हम लोग फेले लोगों ने प्रतिकरिया दी, कुछ लोगों नहीं दी, मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि जरूर आप लोग भी बताया करिये, कि helpful है वीडियो आपको अच्छा लग रहा है, नहीं लग रहा है, कुछ improvement चाहिए, इसके बारे में भी बता दिया करिये, ठीक है, आप अगर पहले दिन आया है ह अगर आपको मैं समस्या कर रही है, आपके selection में, तो आप वहाँ जागर के एकदम नामातर के पैसे से उस match को खरीच सकते हैं, और class पड़ सकते हैं, चलिए हम लोग start करते हैं अपने session को, ठीक है, तो current difference का जो आज का session है, वो make up part 2 है, ठीक है, जैसा मैंने कहा था, कि ऐसे ही Question क्या कह रहा है, Question कह रहा है कि, देखिए, सन्युक्तराज अमेरिका ने हाली में, टाइगरे संकट को लेकर, इन दोनों देशों में से किस पर प्रतिवंथ लगाया है, तो यहां पर एक तो बात clear है, कि किस ने लगाया है, सन्युक्तराज अमेरिका ने लगाया है, मतलब USA पहान के, ठीक है, देखिए इसको पूरा पढ़िये, इसमें क्या लिखा गया है, लिखा गया है कि, यूपोस इउदोपिया इण पर इठीकारियों पर वीजापतिबंद लगा दिया है, जी पर इउदोपिया के टाइगरेड़ खेत्र, मतलब यूज़ ताइगरे में सत्रुत है करने के लिए सार्थक कदम नहीं उठा सुनिसे अपने सपूराइस को पढ़ा और आए रोग काहानी और य है यह मैं आपक अब देख रहे हूँगे यह ए है यूताइन हिसे हूंगे एक आग्षढ का से लिएunda by यह बटेक्ध हूँगे यह है Eritrea, यही पर एक question बनता है जोग्रफी में, यह अफरीका continent है और अफरीका continent में यह देख रहा है, यह पूरा का पूरा जो अकार देख रहा है, इसको बोलते हैं Sing, Horn of Africa, तो कई बार आप से बुच लिए जाता है कि Horn of Africa में कितने देश हैं, ठीक है न, तो Horn of Africa में आपके क इसको किसको अलग कर रहा है, तो यह जीबूती और यमन को अलग कर रहा है, ठीक है, तो चली हम लोग आते हैं, हम लोग बात कर रहे थे, दो देशों के बारे में जिनके बारे में चर्चा है, तो यूथोपिया के बारे में एक एरिटरिया के बारे में, आप थोड़ा सा औ और आगे बढ़ेंगे कुछ दिन पहले, आपने रेखा था कि 2019 में एक Nobel Prize दिया गया था, सांती का, ठीक है, और वो Nobel Prize जिनको मिला था, वो यूथोपिया के ही President थे, मैं उनके बारे में आपसे डिसकस करता हूँ, ये है, ठीक है, यूथोपिया के President नहीं, प्राइम मिनिस्टर ठीक है, अभी एहमद, तो ये जो अभी एहमद साहब है, इन ही को Nobel Prize मिला था, किसके लिए, इरिट्रिया से इन्होंने अपने लॉंग टर्म के संघर्स को समाप्त कर दिया था, मतलब यूथोपिया के प्राइम मिनिस्टर है, और इन्होंने यूथोपिया से क्या सांती वर गई, तो बहुत सारी जो छोटी-छोटी पार्टी थी यूथोपिया की, वो यूथोपिया के जितनी भी छोटी-छोटी पार्टी थी, वो सब जो है, वो इनके साथ, अभी एहमद के साथ जुड़ गई, और इन्होंने दोहजार उनीस में, I think, एक दिसंबर दोहजार उनी सारी पार्टियां तो लगब इनकी पार्टी से मिल गई, लेकिन एक पार्टी ऐसी थी, जो वहां की बहुत पहले की पार्टी है, उस पार्टी का नाम देलिए, यहां पे दिया गया है, टिग्री पीपल्स लिबरेशन फ्रेंट, ठीक है, यह जो प्रॉस्परेटी पार्ट है यह प्रोस्परेटी पार्टी एक दिसम्बर दोहजार निनीस को प्रोस्परेटी पार्टी बनी है इसके प्रेसिटेंट कौन है अभी एहमद साहब है और चितने भी छोटे-छोटे दल थे वह अभी एहमद के साथ जुड़ गए ठीक है और यह जो टिग्री पीपल्स ही फुड़ी पर, प्लमी का देखा अपने विपके समाथ करने का मतलब है उसके मन में यह भी होता है कि तिग्रे पीपल्स लिबरेशेंट फार्ट भी किसके साथ चुड़़। जुड़ जा है हमारे साथ चुड़ जुड़ लेकिन ऐसा जो टीपी एले लोग हैं, देग्र पर लिबरेशन फ्रेंट वाले हैं, इन्होंने ऐसा नहीं किया, अब इन्होंने ऐसा नहीं किया, तो यही पूरा विवाद है, मामला क्या था? यूदोपिया के जो, वो है, पियम है, मतलब एहमाद साहब है ये, अभी एहमाद, तो इन्होंने इलेक्शन को कोविड-19 की वज़े से रोक दिया, और ये जो पीपल्स लिबरेशन फ्रेंट है, तिग्रे में जो प्राइमरली रूल कर रहा है, इसने कहा भाई कि आप इलेक् नहीं हो सकते हैं, तो वो जो टिग्रे में पाइटी है, जो अपोजिशन वहाँ पर रूल कर रहा था, उसने वहाँ पर लोकल इलेक्शन अपने आप करवाने चालू कर दिये, और अपने आप जो लोकल इलेक्शन करवाने चालू कर दिये, तो ये जो यूदोपिया के प्र प्रतिवन्त लगाते हुए चला जाता है अब इस बात से क्या हो जाता है डिस्टर्वस क्रिएट हो जाता है ठीक है ऑई एक तरफ आप इतना महान काम करते हैं कि शांति-वारता करतें दूसरी तरफ आप से अपनी ही बातें नहीं समल रही है तो इन सब बातों में कहीं ने कहीं बड़ा क्लैस हो जाता है जिसमें बीच में US आता है ठीक है और US क्या करता है कि यूथोपिया को भी restrictions लगाता है और Eritrea को भी लगाता है अब देखिए जब यूथोपिया में ही क्या होने लगेगा कि विवाद होने लगेगा यहां पर तो Eritrea कहीं न कहीं इस बात को और बढ़ावा देगा ठीक है क्योंकि भाई Eritrea तो पहले से यूथोपिया के साथ संगर्स में लगा हुआ है तो यह सारे कहानिया थी जिससे यूथोपिया ने क्या लगा दिया है यूथवरी अमेरिका ने क्या लगा दिया है वो प्रदिमंद लगा दिया है अब देखिए यह कॉन्फिलिक्ट एक्शली हुआ क्या यह पूरा का पूरा वो अभी एहमद के प्रेसिडेंट बनने से विवात की सुरुवात होती है 2019 के पहले जो टिग्रेल्स पीपल लिबरेशन फ्रेंट थे वो यूथोपिया की गवर्निंग एक मतलब जब वहां की सरकार बनती थी तो वो भी उसका पार्ट हुआ करती थी लेकिन जब क्या कहते हैं अभी एहमद की पार्टी बनी तो इसने क्या कर दिया refuse कर दिया कि हम prosperity party join नहीं करेंगे ठीक है अब जो टिग्रेल्स प्रेंट है वो एक तरीके से भाई पहले की पार्टी है तो उसमें जरूर influential leaders होंगे ठीक है अब इसकी वज़े से क्या हो गया उसने मर्जर से मना कर दिया और मर्जर से मना कर देने की वज़े से वो अकेले ही विपक्ष के रूप में काम करने पर राजी हुई तो कहीं नहीं मैंने अभी आपको कहा था कि यह बात अभी एहमद को ठीक नहीं लगेग ठीक है तो यह मैंने आपके लिए सीड का पूरा का पूरा चारो देश के बारे में रख रखा है आप इसे देख लिजेगा सीड का भी कॉश्चन तो इस तरीके से पहले कॉश्चन को कम्प्रीट कर लेते हैं अब यहां पे देखिए आपका इसका प्रस्ट का एंसर कौम सा होता है पहला कि हाली में सभी अमेरिका ने टेग्रे संकint को ले करके इन डेशों में से किस पर प्रतिबंद लगाया है तो वह प्रतिबंद किस पर लगाया है भाई टिग्रे Eritrea और Eutopia पर ठीक है चले अज़िए प्रस्ण पर चलते हैं Question No.2 Question No.2 क्या कहता है कि हाली में किस एजिन्सी में विश्व का प्रथम एक मोट केदा हाली में किस एजिन्सी में विश्व का प्रथम व्यापक रोड़मेक नेट Zero Emission Roadmap 2050 जाने किया हुए आव यहाँ इक नई बात है यहाँ से समझेगा zero emission ठेक है? zero emission road bank इसने चालो किया है? तो आपको कुछ दिन पहले एक news रही होगी, आपने देखा होगा कार्वन zero की बात हो लाए ति यह कुछ ऐसा ही है zero emission देखते हैं यह क्या है चार उसन आप के सामने दिये हुए है लेकिन इसको उप्सन सही करने से पहरे देखते हैं इस के पीछे का काम क्या है कि इसने बदिखते अकने तो नेट जीरो एमिशन कब तक करने की बात है दो हदार पचास थक है इस बात को ध्यान रखिएगा अब इसके बारे में रिफरेंस में देखिया है हाली में अंतरास्टी उर्जा एजनसी मतलब इंटरनेशनल एनर्जी एस एजनसी शुद्सुन्य उद्सरजन मतलब नेट ज जैसे माल लिजे अगर देश में बहुत जादा हो रहा है तो इसको कम करने का क्या तरीका है दो मेथरें नबर एक है कि एक काम कर दीजे जिससे एमिट हो रहा है जैसे माल लिजे भटे चल रहे हैं बहुत सारे ब्रीक जो फरनेस है और ऐसे हैं बहुत सारे फैक्ट्री चल तो एक 10 को बराबर करने के लिए उतना ही आप पेड लगा दीजिए जो कंजीम कर जाएं ठीक है तो जितना उत्थरजन हुआ उतना ही समप्ति हो गई तो इक तरीके से बैलेंस बन गया इसको भी हम लोग बोलते हैं जीरो एमिशन तो नेट जीरो दो हजार पचास तक करने की ठीक है दुनिया का पहला ऐसा रोड मैप है जो कॉप 26 में लिया गया था यह भी ध्यान रखिएगा COP26 में लिया गया था और कहां लिया गया था इसकोट लैंड के ग्लास को ग्लास को में तो आप इतना ध्यान रखिएगा यह किस ने किया है IEA ने किया है Solar International Energy Agency ने किया हु तो यह बुरे आपको समझ में आए हूंगे मुझे लगता है और यह इंटरनेशनल एनर्ची एजनसी के बारे में आप समझेगा यह है इसके हैट कहा है परिस पे हैं फ्रांस कितने मेंबर हैं समय तीस मेंबर हैं ठीक है इसके बारे में थोड़ा सा पढ़ना चाहें तो आई ए ने क्या किया है दोहजर पचास तक नेट जीरो एमिशन की बात की हुई है ठीक है कैसे नेट जीरो एमिशन हो सकते हैं तो आठ तरीके उसने से बताए हैं देखिए यहां दिया इंक्रीज सोलर एंविंड एनरजी मतलब जो रिनेवल एनरजी है जो प्योर एनरजी इससे की प्रदूशन नहीं होता उनको ले आओ ठीक है ना और वेहिकल का क्याता है एलेक्टिक सिटी पे वेहिकल को टांसफोर्ट करो इससे डीजल पेट्रोल से खतम करिये ना इस तरह से करके आठ तरीके इन्होंने बताय हुए है इसके साथी साथ उन्होंने कुछ और ब पर चले है यह प्रस में क्या पूछा हुआ था किस एजेंसी ने तो कौन सी एजेंसी है अंतररास्टी है और जा एजेंसी कब तर दो हजार पचास था चले क्वेशन नमबर तीसरे पर चलते हैं क्वेशन नमबर थाइड है देखिए आप शेशन को जरूर शेयर कर दीजिए हम लोग बहुत मेनत करके इसको बनाते हैं आपके लिए ठीक है दिन बार की खबरों से अच्छी खबरे ला करके कौशन बना करके ठीक है इधर उधर से चीज़े डून करके आपके लिए ले आ अटीबाडी कॉक्टेल एक नया वर्ड है धान रखेंगा अ अटीबाडी कॉक्टेल कोक्टेल मत अब समझते हैं तो हला कि युजरी समस्ते हों कि वीडियो देखने हैं या सुने होंगे कहीं पर और कोक्टेल का मतलब है कि कई चीज़ों को मिक्स कर देना है युजरी आएंगे इसके कुछ न्यूस देख लीजिए कोरोना खिलाफ लगाई मजबूत रोष इंडिया और शिपला देखिए यहां पर मिल गया रोष इंडिया ठीक है और शिपला तो अब आप से एक प्रस नहीं यहां पर बन सकता है कि रोष इंडिया कहां की है तो स्विट्जेले व्रति को लेना होगा मतलब लग मंग देख रहा है यह एक लाग 18,000 रुप है लगबग 18,000 रुप है लगेंगे व्रति को जिससे की कुरोना से वो मुक्त हो सकता है बहुत क्रेडिकल कंडिशन है फिर भी उसकी कुछ कंडिशन दिया हो गया है कि 1200 mg का डोज लगेगा ठीक ह तो यह जो है antibody cocktail है यह कैसरी मिव और इंडे मिव से बना हुआ है यह दोनों ध्यान रखेगा किस से बना हुआ है तो कैसरी मिव और इंडे मिव से बना हुआ है देजबर में cocktail का जो distribution होगा वो कौन लिया हुआ है शिपला ने ले रखा है ठीक है आए थोड़ी सी बात कर ले है शिपला और रोष के बारे में मैंने आपको अनॉंसी कर दिया तो यह अच्छी ख़बर है एक तरीके से दिखा जाए तो ग्रेट रिलीव की बात की जा रही है क्योंकि जब जिस तरह से से केंड वेब को रोना काया हुआ हुआ है और थार्ड वेव की बात की जा रही है तो जिनके बास पैसे है अलागी यह मेंगी चीज है कलम लोगों ने चीज के बात किया था दीको वेम के बारे में याद हो अगर आपको पिछले लेक्शर में वो सस्ती मेडिसिन थी सस्ता टूल किट था यहां पर यह जो है वो बहुत ही महंगा है लेकिन ठीक है लोग तो अब दा में कितनी महंगे महंगे लगवा ले रहा है तो एक अची ख़बर है और वो है दो कंपनियों ने रोष और शिपला स्विट्जलेंट की और भारत की कंपनी तो आईए एंसर आपको मिल गया होगा कि स्विट्जलेंट रोष ने किसके साथ तो शिपला के साथ मतलब सी ठीक है शेर कर देरो भाई सारे लोग सेर्वेर नहीं कर दो यह अच्की बात नहीं है ठीक है देख रहे हो आप लोग हम लोग कितना मेहनद करके ले आ रहे हैं शीदों को आपके लिए बेनेफिशल अब कैसा आपको लग रहा है सबसे बिले चलो यह इई बता दिया अग ने वैक्सिनेशन करवाik है कि नहीं करुआ आपके लिए कर रहे है तो वैक्सिन टूरिजम के बारे में क्या मतलब है ठीक है तो COVID-19 की दूसरी लहर और दुनिया भर बड़े पैमाने पर टीका करने तारिकरम के बीच वैक्सीन टूरिजम सब्द गती पकड़ रहा है दिल्ली मासकों के लिए Arabian Night Tours नमक दुबाई इस्थिक ट्रेवल एजेंसी द्वारा वैक्सीन टूर पैकेज के मसवदे के बाद मतलब कि एक वो टूरें ट्रेवल से उसका नाम है Arabian Nights Tours इन्होंने क्या कर दिया है इन्होंने अनौन्स किया है वैक्सीन टूरिजम नाम का शब्द चर्चा में है ठीक कौन सी है Arabian Nights Tours ठीक है वैक्सीन परेटन को वहाँ जॉब प्राप्ट कराने के अतरीक लाव के साथ-साथ दर्सनी अस्थनों की यात्रा मतलब एक सीरी सीरी बात है उसने कहा है कि आप यहां से जाएंगे तो आपको वैक्सीनेशन तो होगा ही वहाँ के जितने चले आएंगे तो रूज यह से देश के लिए आगे क्या कहते हैं उन्होंने अनौंस किया है तो हलाकि यह प्रमारित नहीं है अब ही आप देखेंगे कि आगे यह चीज़ मना कर दिया गया है लेकिन वैक्सीन तूरीजम का सिधा-सिदा मतलब है कि इस देश से किसी अन्य चीज़ की यात्रा करवाना और जहां पर वैक्सीनेशन भी है साथ में गुमने तहलने का भी प्रावधान है तो वैक्सीनेशन भी है और टूरीजम भी है इसी वामलोग वैक्सीन टूरीजम कहते हैं ठीक है क्लियर होने होगा अब यहां परसन आता है कि वाट इस वैक्सीन आप समझी है क्या भारत के लोग COVID-19 के लिए बाहर वैक्सीन तूरिजम के लिए जा सकते हैं तो इसके लिए कुछ क्या कहते हैं ये आपदा में आउसर है ही मैंने अभी बताया भाई टूरिल्स पारे ने इसको एक तरीके से आपदा में आउसर करन कमड के लिए यहां तक कि लोग उसके लिए भी कहा रहे हैं कि लीजा हुजा सब दिलवा देंगे टेंसन लेनी के बात में है ठीक है हमारे यूनियन मिनिस्टर है ठीक है प्रहला पटे रियोंने कहा हुआ है कि देर में भी नो नीट किसी को दरत नहीं है भारक सक्षा में टीका हुई का लगा देगा आपका आप टेंसर मतलों उतनी दूर जागे टीका मतलग वह यह हमारे मिनिस्टर ने कहा हुआ है जबकि ये शुबाश गोल साथ के कहते हैं इन्होंने वो के कहते हैं इंडियन एस्सोशेशन ऑफ टूर अपरेटर्स के प्रेसिजेंट है इन्होंने कहा हुआ है कि अभी य आप समझ चुके होंगे क्वेशन का एंसर आपको मिल जाएगा क्या है कि इसका मतलब क्या है तो इसका मतलब यही है कि वैक्सिन टूर पेकेस टू फॉरीन कांट्री ठीक है तो दूसरे देश में जाकर कि आप लगवा सकते हैं ठीक है चलिए अगला प्रसन है बहीं कैसा अ आपको फायदे मतलब exams के लिए जरूरी है नहीं नहीं खबरे मिल रही की नहीं मिल रही ज़रूर बता देजेगा ठीक है अर्वा कॉश्चन है रिसेंटली विच एरलाइन से हमारे भारत की जिसके डेटा लीक हो गया है ठीक है ना तो यह कौन सी एरलाइन है एरलाइन के चार कि एर इंडिया तो यहां से कंफर्म होड़ा है कि एर इंडिया जो हमारी वो है क्या कहते हैं प्लेन है जो कंपनी है उसी का डेटा बरीच हो गया मतलब की लीक हो गया है अन्य लोगों तक पहुँच गया है ठीक है अब डेटा सेक्यरेटी आप जानते ही हमेसा बात होते है यहां पर credit card भी होते हैं, बहुत सारे लोग credit card save करके रखते हैं, जब भी हम ticket book करना होगा, तो हम ticket book कर लेंगे, तो यह कहीं न कहीं होता है, तो data breach को लेकर के, ठीक है, यहां पर दिया वे गया है, news में भी, ठीक है, अलगबग इतने सारे customer हैं, जिनके CVV और क्या कहते हैं, cards के data data leak हो गया है, ठीक है, actually हुआ क्या, कि भारत जो है, वो, air in here जो है, वो CETA, यह company का नाम याद रखेगा, CETA passenger, यह company है, जिसको भारती है, भारत में क्या कर रखा है, यह Switzerland land-based company है, ठीक है न, और यही सारा ticketing का मामला समालती है, मतलब air in here ticket खुद नहीं करती है, बलकि वो एक company को यह दे दी हुई है, कि आप सारा ticketing का procedure देखेंगे, तो इसी यहीं पूरा का पूरा काम करती है, लेकिन हम आभी जो data leak हो गया है, तो कहीं न, कहीं एक top of the town बना हुआ है, कि ऐसा कैसे हो गया, ठीक है, अब यह सब claim लोग करी रहे हैं, कि phone number leak हो गया है, वो cyber crime हुआ है, अब let's see, क्या होता है, बस आपको यह ध्यान रखना है, data breach हो गया है, air India नहीं company का भारत के, ठीक है, और CETA कौन थी, हमारे भारत में air India का ticketing process देखती है, क्वेशन का answer देख लीजे, तो हाली में cyber crime, कि कौन सी वो सफर कर रही है, तो air India, ठीक है, चलिए, अगले क्वेशन पर चलते हैं, question number six है, और यहां पर दिया गया है, हाली में भारती प्रतिसपर्धा योग ने किस तारिक को बारहमा वारशिक दिवस मनाया है, तो यह ने तर्म है आपके लिए वारशिक प्रतिसपर्धा योग, अब मैं तुछा से एक्जाम्पल देता हूँ, जैसे माली जी चार्ड एर्लाइन्स कंपनिया हैं ठीक है, यहां से लखना हूँ जब ले जाएंगे तो आप से दो हजार रुपया चार्ज करेंगे, लेकिन स्पाइस जट कहते हैं कि हम 20 रुपया चार्ज करेंगे, तो अब बताओ भई, जो क्या कहते हैं, इंडियन एलाइन्स में लोग नहीं जाएंगे दो हजार में तो कही ने कह यह तो मार्केट खराब कर देगा पूरा ना, तो इन सब चीजों की जांच के लिए प्रतिसपर्धा आयूग बनाया गया है, कि कोई भी आदमी इतना डिग्रेड ना कर दे क्वालिटी कि हमारे यहां मार्केटिंग ही पॉसिबल न रहे, बिजनिस को बहुत लॉस हो जाए ठीक है, तो यहां पर देखें, कॉम्पेटीशन, कमिशन ऑफ इंडिया, ठीक है, इसकी स्थापना 2003 पे हुई थी, अला कि यह काम लागू जब हुआ था, वो 2009 साइद लागू हुआ था, ठीक है, हाँ 2009 को पूरी तरह से लागू हुआ था, 14 अक्टूबर 2003 को क्या हुआ था ठीक है, तो आप इस बात को ध्यान रखेगा, यहां पर साइद कहीं पर एंसर मैंसर नहीं है, बट आप ध्यान रखेगा, 14 अक्टूबर, ठीक है, तो यह जो है, अपनी इस डेट को जो मनाता है, वो 20 मे को मनाता है, ठीक है, आप इससे देख लिजेगा, इसका एंसर होना बारा, फिर करेंगे आप, तो यह लगभग बारामा होगा, ठीक है, तो बारामा पर इस पर दरिवस मनाया गया, बना कब था, हाई यह है, तो 20 मई को, ठीक है, अब 20 मई को मनाया गया, 2003 में बना था, 14 अक्टूबर को, और यह 20 मई 2009 को लागू हुआ था, तो इसी के लिए ह क्या किया है, अनौंस किया है, कि हम COVID-19 के लिए जो लोग अक्षम देश हैं, यह जो गरीब देश हैं, हम उनको, क्या कहते हैं, जरुवत मन को टीका परदान करेंगे, कितने टीके परदान करेंगे इसके बारे में, तो यहाँ पर कॉश्चन देखिए, एंसर आपको मिल जा साल की जरुवत माइठान क्या जरुएक इसके बाद में बहुत गांड़ जाने की जरुवर्द नहीं है, और पायुट टिक कहां की है, इंडिया की है, तो इन दोनों लोगों मिल करके क्या किया है, 2,000,000,000,000 देने का पराधान किया है, ठीक है, कोई दिकत परीशनी नहीं ह होनी चाहिए ठीक है अगर कोई इस पे एंसर आगर आप देख रहे हैं तो कितना है दो बिलियन इसका मतलब है एंसर सी हो जाएगा चलिए अगले कोश्चन पर चलते हैं और ये कोश्चन है आठवा नुम्बल अंतरास्टी जव विवित्ता दिवस हर साल किस तारीक को मनाय ज अगर आपके पास कोई भी जीव है जिसमें जान है वो किसी ने किसी तरीके से काम का हो सकता है मनुश्य के तो आप उन्हें क्या करेंगे बना के रखेंगे आप उनकी मतलब उनको मारने में से योग नहीं करेंगे डाइवर्सिटी होनी चाहिए ठीक है तो जव विवित्ता दिवस जो है वो कब मनाय जाता है बाइस माई को अध्यान रखेगा बाइस मार्च बाइस एपरिल और बाइस माई ये तीनों डेट जो है वो बहुत इंपोर्टेंट है तो आप मुझे कमेंट बाक्स में बताए 22 मार्च और 22 अपरेल को कौन सा दिवस मनाय जाता है मैं हिंड भी कर दे रहा हूँ एक प्रिथवी दिवस है एक जल्दिवस है आपको ये बताना है कब कौन सा है ठीक है कमेंट कर दीजी जल्दी से अगला प्रसने आपके लिए नौमा लोगों के लिए घर में परिवेशि जे हर्याना ने 24 मार्च और 22 को एक कोविड विरोधी संजीवनी पर यूजना शुरू करेगा यह ग्रामिट छेत्रों में रहने वाले लोगों को कोविड-19 के हलके मात्यम से लक्षन वाले लोगों के लिए घर पर एक परविश्चित और त्वरीत चिकित्सा देख्भल प और अगला कॉश्शन है और आजका आखरी कोशन है किया हमी में इस च्हेतरे से जूड़े हुए थे हैं ने मीटेड लेगए पर बृब इंडिया नुक्लियर डील हुई थी जो उसमें स्रीकुमार बेनरजी साब का बड़ा योगदान था उसके लिए देखें नरेद मोधी साब का क्या करते हैं ट्वीड भी है आप इसको पड़ सकते हैं तो यह एक नुक्लियर साइंटिस्ट थे ठेक है और फर्मर चेर्मेन थे कि वज़े से हुआ है जब इंडिया का नुक्लियर डिल साहिल हो रहा था तो इनकी मातुपूर्ण भूमिका भी रही है तो यह नुक्लियर साइंटिस्ट थे आपका एंसर आपको मिल गया होगा यहां पर इह हैं तो आज का यह मे का दूसरा टॉपिक कम्प्लिट हो जाता ह कैसा लगा आपको यह लेक्चर आपके लिए मातकून है आप इसे जरूर नूट कर लिया करिए मैं इतना जरूर कहता हूं कि अगर आप इसको पूरे ठीक से पढ़ते रहेंगे तो आपको बाकी करेंट अफरस के लिए परशान होने के दुरत नहीं पड़ेंगे थैंक यू व